वह कोई उद्देश्यात्मक निश्चित क्षण नहीं होता जब कोई बच्चा मध्य बाल्यावस्था से किशोरावस्था में प्रवेश करता है। मतलब क्या है? There is no objectively definable moment when a child enters middle childhood or to adolescence. यानी जब वो, यहाँ पे बात चल रही है कि कोई एक पर्टिकुलर क्षण नहीं है जब कोई बच्चा मध्य बाल्यावस्था या किशोरावस्था में प्रवेश करता है। मतलब मध्य बाल्यावस्था मान लो हमने कहा पांच से आठ वर्ष है, पांच से ग्यारह कह देंगे कई लोग, यानी अर्ली और लेटर के बीच की स्टेज। एडोलेसेंस हम कहते हैं बारह से अट्ठारह है नॉर्मल केस में, डब्ल्यू एच ओ दस से उन्नीस कहेगा। अब ऐसा नहीं कह सकते हम कि बारह साल का एग्जैक्ट हुआ, आज बर्थडे है और एडोलेसेंस शुरू हो गई, हो सकता है उससे छह महीने पहले से शुरू हो गई हो, है ना। जो बॉडी में चेंज आने हैं, प्यूबर्टी हिट करनी है, है ना, लड़कों में आवाज का चेंज होना, लड़कियों में मेंस्ट्रुएशन साइकिल का आना, या अगर मिडिल चाइल्डहुड की बात करें तो हाइट बहुत तेजी से नहीं बढ़ रही है बट मांसपेशियों में ताकत आ रही है, बच्चा ग्रुप में खेलना शुरू कर दिया, तो ऐसा थोड़ी किसी एक पर्टिकुलर दिन डेट के हिसाब से बॉडी में या दिमाग में चेंज आएगा, नहीं, वो तो हमने एक आइडिया के लिए स्टेजेस को बना दिया है। कोई एग्जैक्ट सेम डे थोड़ी होगा सबके लिए कि सारे बच्चे जिस दिन बारह साल के हो जाएंगे सब में प्यूबर्टी स्टार्ट, कुछ में पहले हो सकती है, कुछ में थोड़ा लेट भी हो सकती है, कुछ में कुछ लक्षण पहले दिख सकते हैं, कुछ में बाद में, है ना। हम देखते हैं यार कोई बच्चा है पंद्रह साल का, वो एकदम हमें बड़ा सा लगता है, दूसरा बच्चा है पंद्रह साल का, वो बच्चा लग रहा है बिल्कुल दिखने में, तो सब में अंतर है। ऐसा थोड़ी कोई पर्टिकुलर दिन है कि अब आपका मिडिल चाइल्डहुड हो गया शुरू, वो एज वाइज हो सकता है बट ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। ट्रू है ये बात। रीजन क्या है इसका? Development is continuous in nature. ये इसलिए है क्योंकि विकास तो सतत है, ऐसा थोड़ी आप स्टेजेस में बांट देंगे तो डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। डिसकंटिन्यूअस तो पूछा ही नहीं है, तो ये कॉन्टिन्यूअस है यहाँ पे विकास। जो भी ये बात देखो, इसमें दो चीजें हैं, जो ये मानेगा, जो पहला स्टेटमेंट है, जो इस बात में जो भी मनोवैज्ञानिक या साइकोलॉजिस्ट इस बात में विश्वास रखेंगे कि ये कोई एक स्पेसिफिक क्षण नहीं होता, कोई निश्चित क्षण नहीं होता जब बच्चा मध्य बाल्यावस्था या किशोरावस्था में प्रवेश करता है, यानी development तो कॉन्टिन्यूअस है, सतत चल रहा है, धीरे धीरे ग्रेजुअली चलते जा रहा है। आप कोई एज में थोड़ी डिवाइड कर सकते हैं उसको या स्टेज में थोड़ी बांट सकते हैं। इसका मतलब वो व्यक्ति ये मानता है कि विकास डिसकंटिन्यूअस नहीं है, कॉन्टिन्यूअस है, जो कि वाइगोत्स्की कह रहे हैं। तो विकास प्रकृति में निरंतर होता है, ये मानेगा ये व्यक्ति जो ये कहेगा कि कोई एक क्षण थोड़ी है। तो दोनों बातें यहां सही हो जाएंगी, both A and R are true and R is the correct explanation of A कि भाई हाँ कोई पर्टिकुलर क्षण नहीं होता, कोई निश्चित क्षण नहीं होता। क्यों? क्योंकि विकास तो निरंतर है, चलता रहता है। ऐसा थोड़ी एक दिन बर्थडे सेलिब्रेट किया, बारह साल का हुआ, बस उसी स्टेज पे वो उसके अंदर सारे चेंजेस आएंगे, वो तो कॉन्टिन्यूअसली आए जा रहे हैं, धीरे धीरे चेंजेस निरंतर हैं। तो इसलिए both A and R are true. अगर यहां पे उल्टा लिखा होता कि यहाँ पे एक स्टेज होती है एडोलेसेंस और फिर यहाँ पे डिसकंटिन्यूअस भी लिखा होता साथ में रीजन में इसके, तब वो सही होता। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, भाई लैंग्वेज development भी development का ही पार्ट है ना। Language development in primary classes is facilitated. प्राथमिक कक्षाओं में भाषा का विकास किस प्रकार संसाधित होता है, कैसे होता है भाषा का विकास, ये पूछा है हमसे। पहला ऑप्शन है when teachers ignore and dismiss the mother tongue of the children.
मदर टंग को अगर इग्नोर और डिसमिस करने लग जाएंगे हम, बच्चे की मातृभाषा की अवहेलना और उपेक्षा करने लग जाएंगे कि नहीं तुमको अपनी मदर टंग नहीं बोलनी, स्कूल में इंग्लिश बोलते हैं या कोई पर्टिकुलर लैंग्वेज बोलते हैं, तो इससे तो कोई लैंग्वेज development बच्चे में नहीं विकसित होगा, क्योंकि मातृभाषा को सारी पॉलिसीज, चाहे वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हो, कोठारी आयोग हो, थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला हो, कोई भी ऐसी पॉलिसी नहीं है आज की डेट में जो मदर टंग को इग्नोर करने की बात करती हो, तो ये तो गलत हो जाएगा। फिर आता है second option, when teachers begin from signs and symbols rather than concrete objects, यानी आप डायरेक्ट साइंस की बात कर रहे हो, साइंस मतलब वो साइंस विज्ञान वाली नहीं, ये सिंबल वाली साइन, तो A for apple, B for ball direct आपने शुरू कर दिया, स्पेलिंग्स में बातें कर रहे हो, तो बच्चे के लिए काम का नहीं है वो, क्योंकि अभी तो वो घर से आया है, उसको ये तो पता है कि बी फॉर बॉल होती है, बी फॉर भी छोड़ दीजिए, बॉल का उसको पता है, आपने बी से जोड़ना है, तो साइन और सिंबल से डायरेक्ट आप लिख के बात करेंगे उसको समझ भी नहीं आएगा। When teachers use concrete examples to refer to abstract concepts, यानी जब टीचर्स जो है कॉन्क्रीट एग्जाम्पल्स का इस्तेमाल करते हैं, कॉन्क्रीट एग्जाम्पल क्या है कि बी फॉर बॉटल या व्हाटएवर, तो बॉटल को या ग्लास को आपने जोड़ दिया जी से, ठीक है, या बी फॉर बॉटल को बी, बी को जोड़ दिया बी से, बॉटल को जोड़ दिया बी से, ए फॉर एप्पल, तो जब आपने ए बनाया है तो आप एप्पल की पिक्चर भी उसके दिमाग में आती है। इसका मतलब क्या है कि आप कॉन्क्रीट एग्जाम्पल्स, कॉन्क्रीट एग्जाम्पल क्या होते हैं, जिनको देखा जा सके, टच किया जा सके, फील किया जा सके, जो बच्चा जानता हो, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। एब्स्ट्रैक्ट वो है जो अमूर्त है, जैसे ए एप्पल लिखा हुआ, A P P L E apple होता है, ये एब्स्ट्रैक्ट है बच्चे के लिए शुरू में। तो अमूर्त चीजों को जिनको डायरेक्टली टच नहीं किया जा सकता या फील नहीं किया जा सकता, उनको बाद में आप इंट्रोड्यूस कीजिए, पहले कॉन्क्रीट चीजें जिनको वो टच फील करता है डेली बेसिस पे, उससे पढ़ाइए। इसलिए हम छोटी क्लासेस में देखते हैं बॉल, पेन, इस तरह की चीजें, बहुत सारी चीजें होती हैं कॉन्क्रीट जिनसे बच्चा वो प्ले स्टेज में होता है एक तरह से कि वो चीजों से सीख रहा होता है। When teachers stress upon and enforce the use of formal language, कि जब जबरदस्ती बच्चे पे औपचारिक भाषा थोपी जाएगी तो बच्चा नहीं सीख पाएगा, उसको अपनी मदर टंग बोलने दीजिए। तो थर्ड ऑप्शन ही यहाँ सही है। क्वेश्चन नंबर देखिएगा सेवन, ये क्या कहता है, which of the following is not a principle of development. विकास का सिद्धांत नहीं है, सैकड़ों प्रिंसिपल हैं विकास के, पूछा है कौन सा नहीं है, बताइएगा। दस बारह हम कम से कम करके चलते हैं, आप बताइए निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है। Not the principle of development, principle of inter relation नहीं होता है। इंटर रिलेशन क्या है, विकास के चारों प्रकार आपस में जुड़े हुए हैं, P C S C, physical, cognitive, socio emotional, शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक। प्रिंसिपल ऑफ वेरिएशन यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेस, रेट का अंतर है, अलग अलग इंडिविजुअल्स में दर भिन्न होगी, सारे व्यक्ति सेम दिन पे आ, सारे नौ महीने के बच्चे चलना सीख जाएं जरूरी नहीं है, कोई नौ महीने में सीख लेगा, कोई एक साल में, मतलब भिन्नता होती है स्पीड में, पेस में। प्रिंसिपल ऑफ सेग्रीगेशन कुछ नहीं है कि अलग थलग कर दो बच्चों को, पृथकीकरण कुछ नहीं होता, यही गलत है और जो गलत है वही सही है, क्योंकि पूछा ही गलत था, नॉट लिखा हुआ था। प्रिंसिपल ऑफ डायरेक्शन बिल्कुल सही है, दिशा का सिद्धांत, जिसमें सेफेलोकॉडल सिर से पैर और प्रॉक्सिमोडिस्टल सेंटर टू पेरिफेरी, केंद्र से या समीप से दूर।
तो सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, स्पीड थोड़ी बढ़ाते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कहता है a child who is physically weak, एक बच्चा जो शारीरिक रूप से कमजोर है, possesses lower level of emotional, social and mental development also. जो शारीरिक रूप से कमजोर बच्चा है उसका भावनात्मक यानी उसके इमोशंस भी, सामाजिक भी यानी वो समाज में भी ठीक से बातचीत नहीं कर पाता, मन नहीं लगता उसका, और मानसिक रूप से उसका दिमाग भी ठीक से डेवलप नहीं हो पाया, निम्न स्तर का होता है। इस उदाहरण में कौन सा सिद्धांत परिलक्षित है या प्रदर्शित किया गया है? इस उदाहरण के माध्यम से development का कौन सा प्रिंसिपल दर्शाया गया है? फटाक से जवाब देना है। Principle of integration, principle of interrelation, principle of continuity या principle of uniformity. Uniformity of pattern होती है कि बच्चों के पहले एक सीक्वेंस है, है ना, दांत दूध के निकलते हैं, बाद में पक्के दांत निकलते हैं, दौड़ने से पहले चलना सीखता है, ये तो एक पैटर्न है, यूनिफॉर्मिटी ऑफ पैटर्न है, उसकी बात तो हो नहीं रही। कॉन्टिन्यूटी है कि सतत चलता रहता है। इंटीग्रेशन है या इंटर रिलेशन है? देखो इंटीग्रेशन तब होता है जब आपने मान लीजिए चलना सीख लिया, आपने अपने हाथ पैरों को चलाना सीख लिया, ठीक है, कुछ उछलना सीख लिया, अब आप इन सबको देखना आपको आता ही है, इन सबको एक साथ यूज कर रहे हैं बैडमिंटन खेलते हुए, यह है इंटीग्रेशन। कि आपके development के अलग अलग प्रकार एक सिंगल यूनिट के रूप में काम कर रहे हैं किसी एक एक्टिविटी को करते हुए, वो इंटीग्रेशन है। वो बात तो यहां हुई नहीं है। यहां बात हुई है कि विकास का एक प्रकार दूसरे प्रकार को प्रभावित करता है, जिसको प्रिंसिपल ऑफ इंटर रिलेशन या को रिलेटेडनेस कह सकते हैं कि अंतः संबंध का सिद्धांत है कि ये पीसीएससी आपस में जुड़े हुए हैं। अगर शारीरिक या शरीर का विकास ठीक से नहीं हुआ तो उसकी वजह से यदि बच्चे का मानसिक, सामाजिक, इमोशनल development ठीक से नहीं हुआ, इसका मतलब ये इंटर रिलेशन का सिद्धांत है। देखो ये जरूरी नहीं है कि हमेशा ये चीज लो ही होगी, ऐसा हो सकता है कुछ केसेस में, जैसे स्टीफन हॉकिंग की जब हम बात करते हैं या ऐसे बहुत सारे उदाहरण आपको मिल जाएंगे कि लोगों ने बहुत अच्छा किया हो दूसरे पक्ष में, अगर शारीरिक रूप से ठीक नहीं विकसित हो पाए तो बाकी एस्पेक्ट में उन्होंने बहुत अच्छा किया हो, लेकिन जब शारीरिक की वजह से बाकी एस्पेक्ट ही डेवलप नहीं हो पा रहे तो फिर तो आपको ये समझना पड़ेगा कि पूछा किस तरह से है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, थोड़ा सा लेंदी है, ध्यान से पढ़ना, गलतियां इसमें भी बहुत होंगी। अगर आप development के लिए सेशन से क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेते हैं तो मैं ये कह सकती हूँ कि बिल्कुल गारंटी से कि आपके लगभग सभी प्रकार के क्वेश्चंस प्रैक्टिस हो जाएंगे और आपको दिक्कत नहीं आएगी। कॉन्सेप्ट क्लियर है या नहीं ये भी पता लग जाएगा एक ही सेशन से। समझते हैं, देखो क्वेश्चन ने पूछा क्या है ये देखते हैं पहले। प्रिंसिपल क्या है और डिस्क्रिप्शन। एक तरफ है विकास का सिद्धांत, दूसरी तरफ है उसका विवरण। ठीक, सिद्धांत क्या है? प्रॉक्सिमोडिस्टल ट्रेंड, यानी प्रॉक्सिमोडिस्टल या समीपस्थ दूरस्थ प्रवृत्ति या दिशा विकास की। समीपस्थ दूरस्थ में क्या होता है? नियर टू फार जाते हैं, from the centre of the body to outward, शरीर के केंद्र से बाहर की ओर। बिल्कुल सही बात है, यानी फर्स्ट का हो गया फोर, तो ए का फोर, यहाँ पे ए का टू है, इसको तो हटा देंगे, यहाँ पे भी ए का टू है, इसको भी हटा देंगे। फर्स्ट का फोर तो यार सिर्फ ए ही ऑप्शन में है, हमारे लिए तो बहुत आसान हो गया, बाकी चेक ही नहीं करने।
ए का फाइव है क्योंकि, और फाइव तो हो नहीं सकता सिंपल टू कॉम्प्लेक्स प्रोग्रेशन। हालांकि प्रॉक्सिमो डिस्टल में ऐसा ही होता है कि ग्रॉस टू फाइन हो जाती हैं चीजें, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं, बट जब हमें डायरेक्ट डेफिनेशन दी हुई है तो हम इसके साथ थोड़ी जाएंगे सिंपल टू कॉम्प्लेक्स के साथ। भाई जब हमें कह दिया from the centre of the body to outwards, यानी शरीर के केंद्र से नियर टू फार, बाहर की ओर कंट्रोल के केंद्र क्या है आपका हार्ट, आपके शोल्डर्स, फिर शोल्डर्स से आर्म्स पे, आर्म्स से हैंड्स पे, फिर फिंगर्स पे, ठीक। तो ये प्रॉक्सिमोडिस्टल ए का फोर, सेफेलोकॉडल फिर भी मिला के देख लेते हैं, फर्स्ट तो आंसर निकल ही गया है जो आपने दिया भी है। सेफेलोकॉडल यानी सिरोध पदोन्मुखी, तो ये हेड टू टो आज इस पे बहुत चर्चा हो चुकी है, तो बी का सेकंड, बी का सेकंड भी है भैया, ठीक है, और बी का सेकंड वहां भी था लेकिन एक वाला गलत हो गया तो हमें चेक करने की जरूरत ही नहीं है। इंटर इंडिविजुअल डिफरेंसेस, इंटर का मतलब होता है दो या दो से अधिक, तो इन अ सिंगल चाइल्ड तो नहीं होगा। Different children develop at different rates, अलग अलग बच्चे अलग अलग दर से विकसित होते हैं, सही है। इंट्रा इंडिविजुअल है एक व्यक्ति में जो चेंजेस हैं, तो in a single child the rate of development can vary from one domain of development to other, कि आपका हो सकता है फिजिकल development बहुत तेजी से हो गया हो, भाषा विकास धीमे हो रहा हो, तो ये इंट्रा इंडिविजुअल डिफरेंस है कि आपके एक इंडिविजुअल के अंदर ही, इंट्रा मतलब सेल्फ, एक ही व्यक्ति के अंदर अलग अलग स्पीड है अलग अलग टाइप की development की, फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल। तो डी का थर्ड हो गया, सिंपल बात, first option is the right answer. तो ऐसे क्वेश्चंस बस टाइम टेकिंग होते हैं, बट अगर आप सिर्फ ए से भी मैच कर लेते तो तुरंत आंसर निकल के आ जाता है। ये आपका शॉर्ट फंडा है जो मैं आपको हमेशा बता के ही चलती हूँ। क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा, थोड़ा सा लेंदी लगेगा, फटाफट से जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है which of the following principle of development is defined by the below given example. Example दिया हुआ है, आपको पहचानना है कौन से प्रकार के विकास की बात हो रही है। Sufi has appropriate weight and height. Sufi एक बच्ची है जिसका वजन और ऊंचाई यानी हाइट फॉर हर एज एकदम अप्रोप्रिएट है, उचित है, यानी जितनी मान लीजिए दस साल का बच्चा है जितनी उसकी हाइट और वेट होना चाहिए एक एवरेज हिसाब से उतनी ही है, चलो ठीक है। She also has a well developed language ability that enables her to communicate with everyone. उसकी भाषा विकास भी बहुत अच्छे से हो रहा है क्योंकि वो सबसे बात कर पाती है उस भाषा एबिलिटी, भाषिक क्षमता की वजह से। She is loved by all and has positive self esteem, यानी जो उसका सेल्फ एस्टीम है, खुद में विश्वास है, आत्मसम्मान है, वो भी अच्छा है क्योंकि सब उसको पसंद करते हैं एंड ऑल, ठीक है। यानी विकास के सभी पहलू ठीक से विकसित हो रहे हैं बच्चे के, ठीक है। क्या होगा ऑप्शन? Development इन्वॉल्व्स चेंज। भाई चेंज की तो यहाँ बात ही नहीं हो रही, बात हो रही है सारे विकास के जो पहलू हैं सब सही हैं, सब आपस में जुड़े हुए हैं एक दूसरे से। Development follows a fixed pattern sequence, ऐसा भी कुछ नहीं कहा गया यहाँ पे। Development proceeds from general to specific, development is inter related, ये ज्यादा बेहतर है। फिक्स्ड पैटर्न कोई ऐसा कुछ यहाँ पे ऐसी बात नहीं की गई कि वो चलना सीखने से पहले खड़े होना सीख रही है, तब तो पैटर्न की बात आती। ये इंटर रिलेटेडनेस की बात है, सह संबंधित या को रिलेटेडनेस की बात है कि विकास का एक प्रकार दूसरे प्रकार से अंतः संबंधित है। शारीरिक विकास ठीक से हुआ है तो भाषा विकास ठीक से हुआ है, भाषा विकास ठीक से हुआ तो इमोशनल, इमोशनल तो सोशल, सारी बातें मिलकर के एक साथ आ गई हैं।